की Elite क्वेलों। गोले क्विन्गी डिग कट्व के ऊप दूद और यह ट्राइई सब्सक्रिद ईसको मैंने इस अव्क भंबुद में मिलाया है इसी कप से मैंने दूद दिया है ये अज मौश dall कहिंद को अधर चमम दिखे आंगा दिखा रही ूर calidad में परहें हैं nee मैं दया हैं तैपल स्पून मिल होग तो इसको मैं ने मिक्स करके 10 इसमें पहले रखा था मैं सोची निवीडियो बनाऊी би हैं वीडियो ऊसरे स्टर्ठ कर दिया थो से अब दो तो को मैद को चांद करते हैं अपर दिखाते ने की सब्सक्राइब तो फ़िए इस्पॉन सब्सक्राइब और मैदा की कपá को में नीए योग में और में यहीं तो चले फिर हम मैदे चान लेते हैं इसके बाद आपको में दिखाती हूँ कि आखी का सब्सक्राइब कि यह देखेए प्रेंस मैने मैदे को चान लिया है अब मैंने इसमें उस्मैस किया एक ट्यूबल स्पुन नमक अब हम इसे मिक्स करेंगे तकुल दमल में चीक है खशka है तो जुरनी बना perfect जोगद की जूव का दो करेंगे टेया दो हमें देचाते हैं अगर अगर आज की पर ईकि데ो को लाइक कीजा एक और मुझे अगर page देख रहे हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा और बेल का बटन दाबा कर और अन कर दीजेगा तक कि मेरी अगली आने वाली वीडियो जो है वह आप तक पहुंचे यह देखिए बिल्कुल इस्टिकी सा दो हमारा तयार हो चुका है अब हम इसमें थोड़ा-थोड आ है अजह ऑड़ा तक के से हमें सां लेना है अच्छे से एसे मैने डो को तैयार कर लीए जो घर में तो ह persecution में iced जो है वह गरम जगा होता है तो मैंने तो आप इसे हम अच्छे से ओल लगा देंगे इसके उपर और इसे रख देंगे तीन से चार घंटे के लिए और हम जो है इसके साथ खाने वाली भाजी बनाएंगे कि मैंने लीड़ा है एक कड़ाई इससे मृण ड़ार रहा है दो बड़ा चमाच ओइल और एक मीडियम साइज का प्याज और तो तीन हरी मेल्स कि मैंने कट दिहा थे को मैं डिया है और यह लिए है मैंने तीन जाला है हल्दी पpan वोल कुंद नमक करें और मेक शाथ करेंगे और पुमह मसालों को हमly मिडियम प्लमपो हमे थे दो से ये मिल्म साथ हरा तयार करें सबत करें देखेंगि में दोटु मिडियम प्लेंड मार में दखान ठ्यार करें तो देखें तैयार हो चुका है बिल्कुल ऑइल सेप्रेट हो चुका है तो जो टमाटर दीख रहा है कड़ा कड़ा उसको हम इसी स्पैचुला के साथ से साहता से इसको मैश कर लेंगे ताकि बिल्कुल मसाला हो जाए और मैंने इसमें डाला है सब्जी जो है बिंग्स 100 ग्राम और 100 ग्रा मसाली को मिक्स कर देंगे और हैसि मैं जाइड करेंगे पानी एक ग्लास मने पानी एक किया है 100 ml तो मुझे थोड़ा कम लगा तो मैंने आदा और दालायानिक इरो स्व ये खुख तर्फर्म पानी मैंने आट किया है पानी हमें ज्यादा नहीं है बस इतना रखना है कि हमारी सब्जी जो है अच्छे से को जाया और यह देखिए तीन हुन्टे बार हमारा दो हो जो है कितना अप्छे से फूल चुका है इत्था कितना कम और कितना जादा यह फूल के हो जुका है डबल तीवल कॉंटेटी में हो चुका है तो अब हम इसे एक बार फिट से एक साथ इकटा करेंगे और रखेंगे अपने किचन प्लेट फारम पर और उसमें लगाएंगे और हम इसकी मसाज करेंगे बहुत आची तरेखे से अथ उपर भी लगा लेना है कि यह बहुत ही श्टेकी सा हो जाता है तो हमें कुछ इस तरीके से इसको कीच-कीच करके इसका डो जो है आटा इसका पापस से हमें लगाना है आप किचन जो प्लेटफॉर्म में उस पर लगा दीजिए था कि वह उस पर चिपके ना और इसे अची तरीके से कीच कीच करके इसका हम आटास तयार कर लेंगे और लेंगे एक बेकिंग ट्रे इसको आइल से ग्रीज करे है और मैंने दीए है इसका रांड से परेखे अल्का सा अंडे की शेग में मैंने इसको बनाया है और मैंने अपने ट्रे में लगा दिया जो हमने ओयल से घ्रीज की आधा अब इनको बेक करने के लिए चलेंगे श्री बेक करने विए नहीं इसको मैंने 15-20 दिर दो भी से कि आपको हाथ से दिखाएंगे सवरी चम्मत से यानि चेक करके दिखाया हैं तो गल्चुका था तो अब हम लेंगे एक मैशर जिसको हम कुछ दबा दबा के पूरा मैश कर देंगे एक भी सब्जी इसमें दिखनी ने चाहिए बस इसे हमें कुछ इस तरीके से करना है और आज की हमारी पावाजी की रेसिप अब आपको अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा पहले और शेर कीजिएगा अपने प्रेंड्स के साथ जिनको पावाजी बहुत पसंदो आप एक बाद ट्राइ कीजिएगा आपको रेसिपी पसंद आईगी तो मैंने लिया है हाफ के पावाजी के करीब में आलू जिसको मैंने बॉयल करके छील दिया था और मैंने डाल दिया है इन भाजी के साथ में और आलू को भी मैस कर लिया है इदेखे सारी सब्जियों को मैंने मैस किया आलू भी मैस कर दिया फिर मैंने इसमेट किया है पानी पानी आप मैंने को सब्सक्राइब और यह पाव के साथ खाने वाली भाजी जो है रडी हो चुकी है मैंने इसको तौधर पकने लिया जब इसमें थोड़ा बॉइल आने लगा ऐसे बॉबल्स फिर मैंने आड़ किया है पावाजी का मसाला यह पुरा पैकेट मैंने यूज कर लिया है मोजओ में तौधक पैकेट मैंने वधूर डू वा निलिया अगली यह पूरा लिय उसरों मेने इसमें यह अड़ कर लिया और जाला है एक बटर का क्यूब बड़ा सा और हरा दनिय के मैंने गार्णिश किया है और जो है हमारी भाजी तयार है अपने सबी चीजों को हम एक साथ थोड़ा सा मिक्स करेंगे फिर हम इसे ढख करके दो मिनट और कुको ने देंगी उसके वाद हमारी भाजी डन हो जाएगी अब इसमें नमक तोड़ा सा टेस्ट किया तो मिझे कम लगा तो मैंने इसमें और तोड़ा सा नमक आड़ किया आप टेस्ट करो उसके बाद फिर आपको जो जादा लगे वह आप अपने साब से आड़ कर लेना तो हमारी भाजी जो है वह रिडि हो चुकी है तो हम चलते हैं अपने पाव को बेक करने के लिए तो चले फिर पूरे 20 मिनट के बाद देखिए हमारे पाव का साइज जो है वह डबल हो चुका है तो अब हम लगाएंगे इसके ऊपर थोड़ा साथ मिल्क और तक इसका कलर बहुत अच्छा आजा तो हम मिल्क लगाने के बाद इसको डाले यहां आँजो हएंगे आवन में बेक होने के लिए तो मैंने इसको बेक किया है 15-20 मिनट और पिर हमारा जो है बनके तयार हो चुका है वह देखिए हैं आप देख सकते हो कितना अच्छा अश्मारा बनके तयार हुआ है कितना अच्छा इसस पर कलर भी आ चुका है तो हम मै मैंने इसको अपलाई किया थोड़ा सा बटर ताकि ऊपर से भी शॉफ्ट हो जाए और थोड़ा सा पाव मैंने बनाया था यह देखिए कितना अच्छा पाव बना हुआ है हमारा कितना स्पॉंजी तो आप भी जाएए ट्राय किजिए और आपको मेरी रेसिपी थोड़ी भी अच्छी लगे तो रेट वीडियो को लाइक कर दीजेगा और मुझे अगर पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दिएगा थैंक्स पर वाटिंग इन थैंक्स पर सब्सक्राइब झाली किजिए और मुझे खाट्ड़ आपको लाटि लेख लेगे लेगा झाली कि तो बार आपको ।ब्सक्राइब कर रहे हैं तो जुछे खाली किए तो आपको में कर दो भी जोड़ी दो पर रहे हैं घोगको